सब्सक्राइब करते रहें तो आज हम फिजिक्स का चैप्टर नंबर 11 क्लास फिजिक्स चैप्टर नंबर 4 का एंसे आटे की बुक में गिवान एक्जामपल नंबर 4.4 सौलव करेंगे इस अग्जामपल करने से पहले अगर अभी तक आप लोंने हमारे चैनल को नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बेल आइकन को भी प्रैस कर लिजिए तक नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे और यह पसंद आया तो लाइक किजिए आपने दोस्तों की शेयर जरूर कर दीजिए और अगर इस वीडियो से लेटेड आ अगर प्लस फॉर्टी स्क्वर जेकेप प्लस फई प्लस फाइब कर टीजिए इन सेकंड अड़ कोफिशेंट है दा प्रॉपर युनिट्स फ़र आर तो बी इन मिटर्स यहामें क्या गिवन है एक पार्टीकल के पॉजिशन का वेक्टर गिवन है पॉजिशन वेक्टर गि kb plus 2t square jk plus, कितना लिखा है, 5 kb, तो यह हमें क्या given है, position vector of a particle, जहां पर हमें क्या कहा कि यह जो t है, यह t किसमें है, in seconds, and the in seconds and the coefficient have the proper units of for r to be in meters, और इसके जो coefficients है, उनके unit किसमें है, meters में है, तो हमें क्या calculate करना है, हमें find out करना है, vt and at for the particle, इस particle के लिए हमें vt, मतलब यह तो हमें given है, position vector, हमें velocity vector calculate करना है, and at, मतलब acceleration vector calculate करना है, और एक और चीज़ क्या calculate करना है, find the magnitude and direction of vt and at t is equal to one second, कि हमें magnitude और direction बताने किसकी vt, मतलब velocity vector की curve at t is equal to one second, तो देखो, यह तो हमें क्या given है, position vector, अब अगर हमें क्या calculate करना है, इसका velocity vector calculate करना है, तो हमें पता है, velocity vector vt is equal to क्या होता है, dr upon dt, velocity vector v is equal to kya आता है, change in position vector upon change in time, तो मतलब dr upon dt, मतलब अगर इस position vector का हम t की respect में differentiation कर दे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, velocity vector आ जाएगा, तो हम इसका क्या कर देते है, t की respect में differentiation, तो यहां मैंने लिख दिया, d by dt 3t i cap plus 2t j cap plus कितना लिखा है 5k cap ठीक है यह लिख दिया हमने अब इनका क्या करेंगे हम differentiation तो देखो differentiation करेंगे तो हमारे पास किसकी value आ जाएगी vt की value आ जाएगी तो यह जो 3 है 3 है constant i cap as it is रहेगा 3 और i cap as it is रहेगा differentiation किसकी respect में हो रहा है t की respect में तो t की respect में इस t का differentiation क्या हो जाएगा 1 तो यहां पर क्या बचेगा 3t तो यहां मैंने लिख दिया 3 3 और यह i cap फिर यह plus का sign यह plus sign यह जो 2 है वह as it is अब t square t square का differentiation क्या होगा हमें पता है यह differentiation क्या होता है power आगे आ जाती है और power में से 1 minus तो इस t की power कितनी है 2 तो इस t की power जो 2 है वह multiply में आ जाएगी और power में से 1 minus हो जाएगा मतलब 2 minus 1 क्या होगा differentiation t square लिखा था तो जो t की power थी कितनी थी power 2 वह power उठकर कहां आ गई टी की multiply में और power में से 1 minus तो इस 2 में से 1 को हमने minus कर दिया और यह जो जे केप है वो है as it is plus यहाँ पर क्या लिखा है 5 kk यहाँ पर t की term है क्या नहीं है मतलब 5 और kk क्या होगा एक constant होगे तो constant का differentiation क्या हो जाएगा जीरो हमें पता है अगर constant है उसके साथ कोई variable नहीं है तो उसका differentiation कितना हो जाता है जीरो हो जाता है तो हमारे पास कितना आ गया 3 i cap plus 2 में 2 से multiply करेंगे तो कितना आ जाएगा 4 t 2-1 कितना हो जाएगा 1 मतलब इस टी की पावर कितनी है 1 उस पावर को लिखो ना लिखो एक ही बात है प्लस जीरो प्लस की जीरो को भी नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा और यह जेकेब जो है वह इसको दे दिया हमने गया सब्सक्रणी sells बॉसके साथ और क्या इसके साथ हए एक्स्टायरेशन वेक्टर एक्सिलरेशन वेक्टर एक्सिलरेशन वेक्टर का T की respect में differentiation कर दे तो हमारे पास क्या जाएगा acceleration आजाएगा तो कर देते हैं तो हमारे पास क्या यह वी की value वी की value पुट कर देते हैं हमने लिखा यहाँ पर D by D T और V V की value कितनी है V की value 3 I K plus 4 T J K तो यहां मैं लिख दिए और वहां पर अगर variable नहीं है तो constant का differentiation क्या हो जाता है 0 तो यह हमारे पास value कितनी है 0 plus 4 constant as it is T T का differentiation T की respect में कितना हो जाएगा 1 तो इस T का differentiation हो गया 1 तो यह 1 लिखा और यह जो J K भी वह तो as it is तो जो A T है A T की value कितनी है 0 plus 4 into 1 J K पर इसी को हम क्या लिख सकते है A is equal to हमारे पास आ गया है 4 J K इसको दे देते equation number 2 अब हमसे क्या पुछा है हमसे यह पुछा है कि A और T निकालो तो हमने हमें सब पुछा था V T निकालो V T निकाल लिया A T निकालो A T निकाल लिया अब हम क्या करेंगे इसका यह जो है इसका magnitude तो इसका magnitude मतलब A is equal to कितना आ जाएगा 4 जो है 4 उसका magnitude है और J K जो है उसकी क्या represent कर रहा है direction मतलब A की value कितनी है 4 meter per second square और J K कौन से direction को represent करता है इन वाइड डायरेक्शन तो इसकी direction क्या है इन वाइड डायरेक्शन वो किस डायरेक्शन में है वाइड डायरेक्शन में है अब यह तो हमने solve किया first part A अब हमें B solve करना है तो B में वो क्या बोल रहा है वो बोल रहा है find the magnitude and direction of Vt at t is equal to one second कि यह जो Vt है velocity vector है इसका हमें magnitude और direction कैलकुलेट करना है तो उसके लिए हम ले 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 थे equation 1 equation 1 क्या है हमारे पास Vt is equal to 3ik plus 40 jk तो हम equation 1 लिख जेता हूं Vt is equal to 3ik plus 40 jk कब निकालना है at t is equal to 1 तो यहां पर t की value हम कितनी put करेंगे t is equal to put करेंगे 1 तो इस t की space पर 1 put कर देते हैं तो Vt की value कितनी आ जाएगी हमारे पास 3ik plus 4 jk त की space पर हमने क्या put कर दिया 1 put कर दिया तो यह हमारे पास Vt की value आ गए अब यह i cap का coefficient है और यह j cap का coefficient है मतलब 3 जो ह किसकी value है Vx की value और जो 4 है वो किसकी value है Vy की value तो यहां से हम वी का क्या निकाल लेंगे वी का magnitude तो वी का magnitude V is equal to क्या रहेगा अंडरूड Vx square प्लस Vy square यही magnitude का formula होता है हमने पढ़ा है A is equal to क्या होता है अंडरूड Ax square प्लस Ay square तो V is equal to क्या हो जाएगा अंडरूड Vx square प्लस Vy square Vx और Vy की value है तो दोनों की value पूट कर देते है Vx की value कितनी है 3 तो 3 square प्लस 4 square तो 3 का square कितना हो जाएगा 9 और 4 का square कितना हो जाएगा 16 तो 16 प्लस 9 कितना हो जाएगा 25 तो तो यह हमारे पास आगे वेलोसिटी का मैगनिटूड उसके साथ सद हमें क्या बताने उसके डायरेक्शन बताने के लिए हमारे पास एक फोर्मुला है क्या है हमारे फोर्मुला है थेटा इफोर्मुला है थेटा को इल्कूलेट करने का थेटा इस एक पर इंवर्स वेल्यू कितनी है आजाएगा थेटा इन्वर्स कितना है वेल्यू है फोर अपन थ्री तो अब हमें पता है जो टेन क्या होता यहां बनाता हूं गतना है और इसका हाइपोटेनियस कितना हो जाएगा फार और इसका यह जो एंगल ठीटा है विफ्टी ठीट डिग्री ठीटा की वेलिई यहां से कितनी आजाएगी 53 डिग्री तो मतलब यह हमारा तो 53 डिगरी टीटा कि ऩुर वेलीओ यह क्या है लगा कि टीटा की डायरेक्सिन च्रtle और घीटा, 10 игра कि अंधा यह थी शॉन इसकी हमने क्चिन तो लिन गद्ट इसकर शाज हमने क्या कि sourd पोजीशन Templar हमारे पास वैक्रवेक्तर का एक की रिस्पेक्ट में किया गया गया तो डिसकी सेकाइब यहां से इसका मेंगनीटुड यह किसकी lips गवे यह एक कुण आरिए वाय एक प्नुड एक स्टर फेटी को थे मेंड़न 0 कि इसका मैगनीट्यूट किसका डिरtså निकालनी है निकालने का फोर्मॉल थीटा सो टैन इन्वर्स वीविपाइब्ड वी एक्स तो फॉर अपउन थी जो है किसी एंग्री यूप बनाते हुए जा रही है तो आज की वीडियो में इतना ही नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे बाई